हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपकी प्रिपरेशन है वो अच्छी चल रही होगी और हेल्थ है उसका भी ध्यान रखें। अगर हम बात करें दोस्तों तो फिलहाल इंटरनेशनल लेवल पे माहौल है वो काफ़ी अनस्टेबल सा बना हुआ है। विश्व में काफ़ी सारी टेंशन्स हैं, खींचातान है, वो हमें देखने को मिल रही हैं। अगर हम बात करें तो यूक्रेन और रसिया के बीच में जो वॉर है, लड़ाई है, वो यहाँ पर जारी है। और दोस्तों विश्व एक ऐसे मोड़ पर आके खड़ा हो गया है कि एक साइड खाई है और एक साइड कुएं वाली बात हो गई है, यानी एक साइड कुआं एक साइड खाई, आप समझ सकते हो कि दोनों साइड के आप खतरे हैं, क्योंकि दोनों ही जो कंट्री हैं वो पीछे झुकने का नाम नहीं ले रही हैं, रुकने का नाम ले रही हैं। पुतिन है वो अपने स्टैंड पर खड़े हैं, यूक्रेन है वो भी अपने स्टैंड पर खड़ा है। दोस्तों इस वॉर में सबसे ज़्यादा नुकसान की अगर हम बात करें तो यूक्रेन के जो नागरिक हैं उनको सबसे ज़्यादा यहाँ पर लॉसेज हैं वो वहन करने पड़ रहे हैं, क्योंकि उन्हें ना तो इस पॉलिटिक्स से मतलब है, लेकिन फिर भी वो बेचारे फंस चुके हैं। अब दोस्तों इसके पीछे बहुत सारे रीजन हैं। अगर हम थोड़ी सी बात करें, देखा जाए तो जैसा मैंने आपको पहले भी आर्टिकल्स में बताया था कि मेनली यूएसए एंड हम बात करें रसिया, इसके बीच की लड़ाई है और इसी के चक्कर में बेचारा यूक्रेन यहाँ पर फंस के रह गए हैं और आज उसकी हालत ऐसी बनी हुई है। अब दोस्तों करंट जो हालात चल रहे थे ऐसे में क्या था, लगातार कोशिश करी जा रही थी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक प्रस्ताव लाया जाए और उस प्रस्ताव में फोकस किया गया था कि भैया रूस है इसके ऊपर सैंक्शन लगाए जाए, यानी रूस पे बहुत सारे प्रतिबंध लगाए जाएं और रूस को कहें इकोनॉमिक लॉस पहुंचाया जाए ताकि वो लड़ाई को रोक दे। और दोस्तों इसके लिए जैसे ही ये प्रस्ताव यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में लाया गया तो आपको ध्यान है कि रूस तो खुद एक वीटो पावर कंट्री है, तो उसने खुद ने तो मना किया ही किया, लेकिन जो बाकी और कंट्रीज हैं जो आपको पता है टेम्परेरी मेंबर भी होती हैं, उसमें दोस्तों इंडिया है ना, इसने कोई स्टैंड नहीं लिया। नहीं इंडिया ने ना तो ये कहा कि ये प्रपोजल लाया जाए हाँ ना या ना, नहीं इंडिया ने कुछ नहीं बोला, इंडिया के हैं न्यूट्रल रहा। अब दोस्तों इसको लेके कई तरह की खबरें आ रही हैं मार्केट में, मीडिया में कि भी ऐसा क्यों किया गया, इसके पीछे क्या रीजंस थे, तो वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में यूक्रेन का एक resolution लाया गया और उस resolution में इंडिया ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया। अब पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया, और दूसरी बात ये कि क्या अकेला इंडिया ही था जिसने पार्टिसिपेट नहीं किया या फिर किस किसने पार्टिसिपेट किया। अगर दोस्तों हम बात करें तो ये वोटिंग है वो आज हुई थी और इस वोटिंग में यानी सैटरडे यानी आज की डेट में वोटिंग हुई थी और इसका मेन जो फोकस था वो मैंने आपको बता दिया कि भैया रसिया और चाइना का जो रसिया और सॉरी यूक्रेन के डिस्प्यूट को लेके। और दोस्तों इसमें सिर्फ इंडिया ही नहीं, इंडिया के अलावा अगर हम बात करें चाइना और UAE यानी यूनाइटेड एमिरेट्स अरब, तीनों कंट्री ने दोस्तों कोई पार्टिसिपेट नहीं किया। यानी आप बोल सकते हो कि इंडिया, चाइना और UAE ये तीन कंट्रीज ने ना तो रसिया का सपोर्ट किया और ना ही रसिया को अपोज किया और ना ही इन्होंने यूक्रेन का साथ दिया ना ही किसी कंट्री का, ये क्या है अपने न्यूट्रल रहे।
ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें बाकी और कंट्रीज, जैसे जो बाकी ग्यारह कंट्रीज बची यहाँ पर, US, UK, France, Ghana, Kenya, ये जो बाकी कंट्रीज हैं दोस्तों, इन्होंने बेसिकली Russia के अगेंस्ट वोट दिया कि भैया Russia गलत कर रहा है, इसको रोकना चाहिए इस तरीके से। अब खैर ये सारी बात हो गई, अब हम फोकस ये करेंगे कि क्या ऐसा India ने, सॉरी India ने ऐसा क्यों किया कि भाई India ने कोई स्टैंड क्यों नहीं लिया। देखिए दोस्तों, कहानी ऐसी है कि India है उसका Russia के साथ काफ़ी अच्छा रिलेशन रहा है। अगर हम थोड़ा सा बैकग्राउंड की बात करें तो दोस्तों India की Russia ने हर जगह हेल्प करी है पहले, चाहे India Pakistan वॉर हो, चाहे India China वॉर हो, चाहे India की यूएसए से नहीं बनती हो, यानी Russia ने India को हर जगह सपोर्ट किया है। ठीक है, तो इसलिए Russia क्या है, India, सॉरी India है वो Russia क्या है साथ भी देना चाहता है। बट दोस्तों जो Ukraine में हो रहा है ना वो कहीं ना कहीं गलत है, यानी वो कहीं ना कहीं क्या है ह्यूमैनिटेरियन के एंगल से आप देखोगे मानवता के हिसाब से तो गलत है। तो India की हालत ऐसी थी कि एक साइड कुआँ है एक साइड खाई है, यानी India खुद इस सिचुएशन में था कि जिसका भी साथ देंगे तो हमें नुकसान हो सकता है। इसलिए दोस्तों India का ही देखो, India क्या है, सोवरेन कंट्री है, हम एक संप्रभु देश हैं और हमारे देश की सरकार या बोल सकते हो हमारे पास ये पावर है कि हम किस देश का साथ दें किसका नहीं दें, क्योंकि हमें क्या है हमारे फॉरेन रिलेशन मेंटेन करके रखने होते हैं। कहते हैं ना कि विदेशी मित्र वगैरह वो वाली बात है कि हमें हमारे फॉरेन रिलेशन को मेंटेन करना बहुत जरूरी है। अगर दोस्तों इस घड़ी में India Ukraine का साथ दे देता तो कॉमन सी बात है Russia नाराज हो जाता, और दोस्तों इससे India और Russia के बीच में जो डिफेंस एग्रीमेंट है, कोऑपरेशन, वो बहुत ज़्यादा है पहले से, तो उससे India को क्या बड़ा लॉस होता। क्योंकि India के साथ अगर हम बात करें ना तो Russia के बहुत सारे एग्रीमेंट साइन किए हुए हैं और Russia India की काफ़ी हेल्प करता है, तो वहाँ पर India की क्या दिक्कत आ जाती, ये बड़ी समस्या होती है India के लिए। और अगर India यहाँ पर Russia का साथ दे देता तो कॉमन सी बात है कि India के ऊपर ह्यूमैनिटी की बात आ जाती कि भैया India ने मानवता का साथ नहीं दिया, India उसको सपोर्ट कर रहा है, यानी सिचुएशन इस तरीके की थी, इसीलिए India ने यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं किया। गॉट it? क्योंकि भैया हमारे लिए क्या है, Russia ने हमेशा हमें सपोर्ट किया है, हमारे पास्ट के रिलेशन Russia से हमेशा अच्छा रहे हैं, तो इसलिए हम उसके साथ लड़ाई नहीं कर सकते। ठीक है, और अगली बात हम यहाँ पर करें दोस्तों, Russia है ना वो India को बड़ी मात्रा में, यानी एक तरीके से हम बात करें तो defence system में जो वेपन्स है ना वो हम Russia के यूज करते हैं मोस्टली। जो मिग के विमान के अलावा जो बाकी मोटे मोटे जो हम एयरक्राफ्ट वगैरह हम बात करते हैं या फिर जो एयरक्राफ्ट कैरियर वगैरह भी हैं, वो दोस्तों हमने Russia से काफ़ी इंपोर्ट किए हैं। यानी एक तरीके से आप बोल सकते हो कि India का जो defence system है ना इसमें Russia का बहुत बड़ा योगदान है, तो हम Russia को नाराज नहीं कर सकते, कहानी है। और Ukraine का साथ नहीं इसलिए देना जरूरी है क्योंकि भैया Ukraine के अंदर क्या है, हमारे सिटीजन्स हैं, Ukraine के अंदर हमारे लोग रह रहे हैं, Ukraine के साथ भी हमारे रिश्ते अच्छे हैं, तो India न्यूट्रल हो गया कि भैया हम कुछ नहीं बोलेंगे, समझ रहे हो। ये वो कहानी होगी जब दोस्तों कोल्ड वॉर चल रहा था, ध्यान है क्या आपको?
जब 1947 के बाद कोल्ड वॉर चल रहा था उस टाइम पे इंडिया ने ना तो यूएसए का साथ दिया ना ही यूएसएसआर का साथ दिया। इंडिया न्यूट्रल हो गया कि भैया मैं बीच में बोलूंगा ही नहीं, क्योंकि न्यूट्रल लूंगा तो मेरे ऊपर कोई उंगली नहीं कर सकता। और दोस्तों उसका इंडिया को फायदा भी होता। तो आज इंडिया ने फिर क्या एक न्यूट्रल स्टैंड लिया कि भैया हम किधर भी नहीं बायस्ड होंगे, क्योंकि अदरवाइज क्या है सिचुएशन बड़ी गंभीर है वो हो जाएगी। ठीक है, तो मेनली ये रीजन है दोस्तों, इंडिया ने इन रीजंस की वजह से ना तो रशिया का साथ दिया और ना ही यूक्रेन का, क्योंकि हमारे लिए दोनों ही देश क्या हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, हम किसी के साथ नहीं कर सकते लड़ाई। अगर हम बात करते हैं तो नो डाउट इंडिया ने इस पॉइंट को बिल्कुल राइज किया कि भैया यूक्रेन के अंदर जो ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज हो रहे हैं, जो मानवता के खिलाफ चीजें वॉयलेंस हिंसा हो रही है, वो सच में गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। वहां पर भी ह्यूमन लाइफ है, उनके साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। प्लस में यूक्रेन में जो स्टूडेंट्स हैं इनको बड़ी वहां से निकाला जाए, इंडियन कम्युनिटी का सपोर्ट किया जाए, यानी वो सारी तमाम बातें करी गई जो इंडिया के फेवर में थी। तो ऐसा नहीं है कि इंडिया ने कोई स्टैंड लिया ही नहीं, इंडिया ने स्टैंड लिया अपने हिसाब से ही, यानी इंडिया ने किसी कंट्री का साथ नहीं दिया, इंडिया ने सारे के सारे काम किए हैं अपने खुद के अकॉर्डिंग यहाँ पर किए हैं। तो ये था अभी का आर्टिकल। और दोस्तों आपका स्टैंड क्या है, आपको क्या लगता है कि इंडिया ने ऐसा सही किया है गलत किया, तो कमेंट बॉक्स में बताइए।